आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है। बोला गया कि the instant at which a bulb is switched on its power is maximum, then it decreases to steady value, explain. ठीक है, बोला जाता है कि इनिशियली जब हम बल्ब को सपोज करो ये हमारे पास बल्ब है, ठीक है, तो जब इनिशियली इसका जब स्विच ऑन करते हैं हम कुछ पोटेंशियल डिफरेंस के साथ कनेक्टेड है, तो जब इनिशियली हम इसका स्विच ऑन करते हैं तो बोलता है कि इसका पावर जो होता है वो मैक्सिमम होता है। ठीक है, फिर धीरे धीरे क्या होता है, डिक्रीज करता है और एक स्टडी वैल्यू पे चला जाता है। तो पावर इक्वल्स टू आप क्या लिखते हो, V into आई लिखते हो। ठीक है, तो सपोज करो इसकी कुछ रेजिस्टेंस है दैट इज आर है। ठीक है, तो power equals to V into I लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो वोल्टेज सप्लाई तो हमेशा कांस्टेंट ही रहेगा इसका। ठीक है, अगर इसमें करंट आई फ्लो कर रहा है तो power equals to V into I लिखोगे। अब यहाँ पे देखो इसके अक्रॉस जो वोल्टेज सप्लाई होगा वो तो हमेशा भी ही रहेगा, ये चेंज नहीं होने वाला है। चेंज क्या करेगा, करंट। करंट इसलिए चेंज करेगा क्योंकि I इक्वल्स टू होता है वी अपॉन आर. और जैसे इनिशियली जब बल्ब को ऑन किया जाता है तो क्या होता है, इसकी टेम्परेचर इंक्रीज करती है। और आपको पता है कि एज टेम्परेचर इंक्रीजेज रेजिस्टेंस भी क्या करता है, इंक्रीज करता है। रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करता है क्योंकि रेजिस्टेंस जो होता है R naught one plus alpha T होता है। ठीक है, अब ये आपको पता होनी चाहिए कि ये टंगस्टन की बनी होती है, इसकी फिलामेंट्स टंगस्टन की बनी होती तो प्योर मेटल होता है, जिसके कारण इसकी जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ इंक्रीज करती है। और टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस अगर इंक्रीज करता है तो आपको ये रिलेशन से क्या पता चलेगा कि थोड़ा देर के बाद जो करंट आई है वो डिक्रीज करने लगेगा जैसे जैसे हीट होगा। और क्या होगा, जब करंट डिक्रीज करेगा तो power equals to V into I होता है। तो मतलब पावर भी जो अगर वोल्टेज को कांस्टेंट मानते हो तो power directly proportional to I हो जाता है, और पावर भी क्या होगा, डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। और जब पावर भी डिक्रीज होगा तो यहाँ देखिए अब पावर जो होता है वो स्टीडी वैल्यू होने का पीछे का रीजन क्या होता है। देखो जब रेजिस्टेंस हमें पता है कि टेम्परेचर के साथ इंक्रीज करती है, ठीक है, लेकिन जो रेजिस्टेंस की अगर आप डिपेंडेंसी के ग्राफ देखोगे टेम्परेचर के साथ तो कुछ इस तरीके से होता है। ठीक है, एक्चुअली रेजिस्टेंस के साथ नहीं, रेजिस्टिविटी के साथ होता है। रेजिस्टिविटी का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस। और ये टेम्परेचर का जब ग्राफ देखोगे तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है। ठीक है, ऐसा आएगा ऐसे, और ये ऐसे फिर स्टडी हो जाता है, मतलब सीधा जाने लगता है। मतलब कुछ टाइम के बाद क्या होता है, टेम्परेचर के साथ ये जो रेजिस्टिविटी होती है वो वेरी नहीं करने लगती है। ठीक है, मतलब ये वाई एक्सिस के साथ, मतलब वर्टिकल एक्सिस के साथ एसिम्प्टोटिक हो जाएगा और इस तरीके से ग्राफ जाने लगता है। तो यहाँ पे फिर रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो जाती है। ठीक है, यही रीज़न है कि जब कुछ टाइम के बाद जब पावर घटता जाता है तो और रेजिस्टेंस जब कांस्टेंट हो जाता है तो उसके बाद जो पावर होती है वो स्टेडी भी हो जाती है, ठीक है। तो यही हमारे पास रीजन है इसका। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।